हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फ्लेमिंगो के सेकेंड चैप्टर के बारे में, जिसका नाम है lost spring. और ये जो लिखा गया है एनी जंग के द्वारा लिखा गया है। ये जो है एक फीमेल राइटर है। और ये जो lost spring जो है ना, ये एक एक्सेप्ट फॉर्म है। एक्सेप्ट बोले तो एक छोटा सा टुकड़ा है, जिस बुक का नाम है, जिस चैप्टर का नाम है a story of stolen childhood. यहीं का जो है ये क्या है, एक एक्सेप्ट फॉर्म है, यहीं का एक भाग लिया गया है। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे some important points about lesson. इस लेसन के जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जानेंगे। In this lesson the author Annie Jung analysis about the grinding poverty and tradition. Actually में इस चैप्टर में जो है एनी जंग जो है, जो गरीब बच्चे रहते हैं वो किस तरह से जो है गरीबी में पीसते हैं, उस बारे में एनी जंग इस चैप्टर में बात की है। Which tournaments the which tournaments the lives of innocent children, whether Sahib of Seemapuri और मुकेश ऑफ फिरोजाबाद। यहाँ पे जो है एनी जंग जो है दो चिल्ड्रेन के बारे में बात की है, दो बच्चों के बारे में बात की है। एक का नाम है साहिब और एक का नाम है मुकेश। दोनों का जो है पॉवर्टी के बारे में दिखाए हैं, आखिर ये लोग किस तरह से अपने गरीबी में जो है पिसते हैं। तो चलिए अब हम लोग जो है चैप्टर में जो मेन पॉइंट है और मेन पॉइंट के साथ में हम लोग क्या करेंगे, समरी को भी देखते जाएंगे। तो सबसे हम लोग क्या जानेंगे अबाउट साहिब एंड मुकेश के बारे में। इस चैप्टर में अबाउट साहिब एंड मुकेश के बारे में, यही दोनों जो है मेन कैरेक्टर हैं। पहला, the author of lost spring is, ये lost spring का ऑथर जो है जिन्होंने इस चैप्टर को लिखा है उसका नाम है Annie Jung. Birth place of author place is, ये हमारे ऑथर जो हैं जिनका बर्थ प्लेस जो है राउरकेला है। ये कहाँ पे जन्मी है, राउरकेला में जन्मी है। What does the title lost spring symbolize, ये जो हम लोग lost spring जो पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये टाइटल आखिर क्या दर्शा रही है, क्या सिम्बोलाइज करती है। लॉस्ट ब्लूमिंग चाइल्डहुड, यानी चाइल्ड का जो है, चाइल्ड चाइल्डनेस जो है, बचपना जो है खो जाता है बच्चों का, गरीब बच्चों का, वो चीज़ को यहाँ पे ये दर्शाई है। नेक्स्ट है the story is an excerpt form. ये जो स्टोरी है एक एक्सेप्ट फॉर्म है, किसका, lost spring story of stolen childhood का। नेक्स्ट है in this story the author analyse about poor children and their exploitation. इस स्टोरी में जो है ऑथर जो है गरीब बच्चे और उसके जो है एक्सप्लॉयटेशन को, आखिर किस तरह से इसको जो रौंदा जाता है, किस तरह से इसको एक्सप्लॉइट किया जाता है, उस चीज़ को यहाँ पे दिखाया गया है।
According to the author what was garbage for the parents. अब यहाँ पे जो है according to the author, author के अनुसार जो है गार्बेज जो है, गार्बेज का मतलब क्या होता है, कूड़े का ढेर, ठीक है, कूड़े का ढेर, कचरा। यहाँ पे ऑथर के अनुसार जो है कूड़ा जो है बड़े लोगों के लिए, पेरेंट्स के लिए ये कूड़ा का ढेर क्या है, मीन्स ऑफ सर्वाइवल, यानी जीवन व्यतीत करने का एक जो है जरिया है। नेक्स्ट है the rag pickers boy. The rag pickers boy appears like morning birds in the story. इस स्टोरी में जो है जितने भी रेक पिकर्स, रेक पिकर्स का मतलब क्या होता है बच्चों, रेक पिकर्स का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कचरा बीनने वाला, कचरा चुनने वाला, ठीक है। तो इस स्टोरी में the the rag pickers boys appear like morning birds in the story. इस स्टोरी में ये रेक पिकर्स बच्चे जो है एक मॉर्निंग चिड़िए की तरह नजर आते हैं और बाद में सुबह में, सुबह में नजर आने के बाद ये दोपहर में फिर क्या हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। अगला है Sahib leave his house because a storm swept away his house and house and field. यहाँ पे फाइल लिखा गया है, फील्ड होगा। देखिए क्या है कि साहिब जो है अपना घर छोड़ चुका है, अपना घर छोड़ दिया है। क्यों? बिकॉज अ स्टॉर्म बोले तो तूफान जो है उसके घर को उड़ा ले गया है, उसके खेत खलिहान को उड़ा दिया है, इसलिए ये जो है साहिब जो है अपना जगह, अपना घर क्या क्या है, छोड़ दिया है। वेयर इज सीमापुरी, और वो जो है साहिब जो है अब कहाँ पे रह रहा है, सीमापुरी में रह रहा है। और वो सीमापुरी कहाँ है अभी स्थित, ये ईस्ट दिल्ली में है। Sahib is a rag picker. Sahib क्या है, एक रैग पिकर है। His full name is Sahib Alam, और उसका पूरा नाम जो है, उसके पूरे नाम का मतलब क्या होता है, साहिब आलम, विच मीन्स, और इसका मतलब क्या होता है जानते हैं, लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स. इसके नाम का मतलब क्या होता है, लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स होता है। और इसके, इसको जो है अपने नाम के बारे में भी नहीं पता होगा साहिब को। His family come from Bangladesh, Bangladesh Dhaka in 1971। और साहिब का फैमिली जो है बांग्लादेश से इंडिया आया हुआ है, बांग्लादेश से इंडिया आया हुआ है। वो कब आया हुआ है, 1971, बांग्लादेश के ढाका से। At present they live in Seemapuri near Delhi. और अभी वे लोग प्रेजेंट में कहाँ पे रह रहे हैं, सीमापुरी में रह रहे हैं। और ये सीमापुरी कहाँ है, नियर दिल्ली, बोले तो दिल्ली के समीप में है। About ten thousand rag pickers pick the pick the rags in the garbage dump of the Seemapuri. ये क्या बोल रहे हैं कि लगभग दस हजार रेक पिकर्स, लगभग दस हजार कचरा चुनने वाले लोग पिक द रेक्स, कचरा उठाते हैं इन द गार्बेज डंप, कहाँ पे, कूड़े की ढेर में, ऑफ द सीमापुरी, कहाँ के, तो सीमापुरी के।
अगला है they have no identity. अरे उन लोगों के पास कोई भी पहचान नहीं है, but they have ration card to vote and buy grains. उन लोगों के पास किसी भी प्रकार का जो है आइडेंटिटी नहीं है, लेकिन उन लोगों के पास क्या है, सिर्फ एक जो है राशन कार्ड है, जिससे वे लोग क्या करते हैं, वोट देते हैं और उससे थोड़े बहुत उन लोगों को अनाज मिल जाते हैं, बोले तो ग्रेन्स, ठीक है। और उन लोगों को ये वोटर कार्ड बना कैसे है, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल यानी नेताओं के चलते बना है। क्यों? क्योंकि उन लोगों को वोट चाहिए, इसीलिए वो लोग क्या किए हैं, इन लोगों के लिए राशन कार्ड बना दिए हैं। और इन लोगों के लिए क्या है कि ये जो है फूड जो है, अनाज जो है, इस राशन कार्ड से कहीं अधिक इम्पोर्टेंट है, यानी कि ये आइडेंटिटी से अधिक इम्पोर्टेंट है इन लोगों के लिए फूड। अगला है for them food is more important. उन लोगों के लिए जो है फूड जो है अधिक इम्पोर्टेंट है देन आइडेंटिटी, यानी पहचान पत्र से यार उन लोगों के लिए भोजन अधिक महत्व रखता है। नेक्स्ट है survival in Seemapuri means rag pickings. क्या बोल रहा है कि अगर सीमापुरी में सर्वाइव करने का मतलब क्या है कि रैग पिकिंग्स। कोई भी अगर सीमापुरी में रह रहा है यानी कि वो क्या करता है, कचरा चुनता है। Garbage is wrapped in wonder for children. Garbage जो है, कचड़े का ढेर जो है बच्चों के लिए क्या है, एक जॉय देता है, खुशी देता है। जैसे कि बच्चा क्या करता है, अगर कहीं कचड़े में उसको एक रुपया मिल जाता है तो वो क्या करता है और उस कचड़े को क्या करता है, क्या करता है, उस कचड़े को इचरना शुरू कर देता है, ताकि उससे क्या होता है, उसे खुशी मिलता है, उसको खुशी मिलता है और उसे ऐसा लगता है कि मुझे और एक दो, एक दो रुपया मिल जाए। For the elder it is a means of survival. लेकिन सीमापुरी में बड़े लोगों के लिए ये जो है गार्बेज डंप जो है एक सर्वाइवल था, जीवन व्यतीत करने का एक तौर तरीका था। ये उन लोगों के लिए क्या बन गया था, एक ट्रेडिशन बन गया था। अगला देखते हैं, अगला point, Sahib works at tea stall. देखो दोस्तों, लास्ट में फाइनली ये साहिब जो है, लास्ट में फाइनली ये साहिब जो है वर्क एट टी स्टॉल, एक टी स्टॉल में काम करता है। ही गेट्स एट हंड्रेड रुपीज़, और उसको जो है बदले में कितना मिलता है, आठ सौ रुपया मिलता है। And all meals, but he is not happy because he is no longer his own master. उसको जो है उस टी स्टॉल में आठ सौ रुपया मिलता है, लेकिन वो जो है वहाँ पे काम करते हुए खुश नहीं है। क्यों? क्योंकि ही इज़ नो, ही इज़, क्योंकि now he is no longer his own master, क्योंकि वो जो है अब अपने आप का मास्टर नहीं है, अब अपने आप का मालिक नहीं है, अब वो किसी और के अंडर में काम कर रहा है। इसीलिए ये साहिब जो है बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है, बिल्कुल भी खुश नहीं है।
दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और है कि जब वो जो है साहिब जो है जब गार्बेज डंप में जब वो कचड़े में कुछ ढूंढता था और उसे जब एक दो रुपया मिल जाता था, एक रुपया कभी कभार दस के नोट मिल जाते थे, तो वो उसके लिए सोने के बराबर थे। इसीलिए कहा गया है Sahib is looking for gold coin in the garbage dump. ठीक है, तो चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग मुकेश के बारे में, अबाउट मुकेश। हमने देखा अभी साहिब के बारे में, अब हम लोग पढ़ेंगे मुकेश के बारे में। यहाँ पे दो करेक्टर के बारे में बात किया गया, एक साहिब के बारे में और एक मुकेश के बारे में। तो चलिए देखते हैं। मुकेश बिलोंग टू फिरोजाबाद। ये मुकेश मुकेश जो है कहाँ से बिलोंग करता है? फिरोजाबाद से बिलोंग करता है। He wants to be a motor mechanic और ड्राइव अ कार। और ये मुकेश जो है क्या करना चाहता है? ये एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है और क्या करना चाहता है? कार ड्राइव करना चाहता है। यहाँ बात आया फिरोजाबाद। ये फिरोजाबाद क्या है? Firozabad is the central point of bangle making in India. India में जो है ये फिरोजाबाद जो है चूड़ी बनाने का जो है सबसे सेंट्रल पॉइंट है। Firozabad is famous for glass bangle industries. और ये फिरोजाबाद जो है फेमस क्यों है? ग्लास बेंगल्स इंडस्ट्रीज़ के लिए ये फिरोजाबाद जो है फेमस है। About twenty thousand children work in the dingy work in the dingy cell of glass bangles industry without light and air with high temperature. क्या बोल रहा है कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे लगभग जो है कितने बीस हजार, लगभग बीस हजार बच्चे जो है इस ग्लास फैक्ट्री में, इस ग्लास इंडस्ट्री में काम करते हैं। विदाउट लाइट, बिना कोई रोशनी के, बिना कोई लाइट के, एंड एयर, ना ही वहाँ अच्छी सी हवा पहुँचती है, विद हाई टेम्परेचर, और वहाँ पे टेम्परेचर जो रहता है, वहाँ का टेम्परेचर जो रहता है बहुत ही हाई होता है। That's why they lose their eyesight before becoming adult. और जिसका परिणाम क्या होता है कि जवान होने से पहले वे लोग अपने आई साइट बोले तो आँख की रोशनी क्या करते हैं, खो देते हैं। लाइक हिज फैमिली, बोले तो मुकेश की फैमिली की तरह every other family of Firozabad is engaged in making bangles. यानी कि like of Mukesh family, like of his family कहने का मतलब मुकेश की फैमिली की तरह फिरोजाबाद का प्रत्येक फैमिली, हर घर का व्यक्ति, हर घर का मेंबर जो है फिरोजाबाद में कहाँ पे इंगेज है तो मेकिंग बेंगल में, बोले तो बेंगल इंडस्ट्री में सभी लोग क्या हैं, इंगेज हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, A frail young woman, Mukesh elder brother's wife, plays the role of bahu who cooked food for family. अब यहाँ पे क्या बात कर रहा है, the frail young woman, Mukesh elder brother's wife, plays the role of bahu who cook food for the family. क्या बोल रहा है कि वहाँ पे जो है एक औरत है, एक वोमेन जो है, जो मुकेश के भाई की जो है, मुकेश के भाई, मुकेश के बड़े भाई का कौन है, वाइफ है, और वो एक रोल अदा कर रही है, एक रोल प्ले कर रही है। वो रोल किस चीज़ का प्ले कर रही है, बहू का। किस चीज़ का, बहू का। Who cook food for the family, और वो जो है खाना पका रही है पूरे परिवार के लिए। All kinds and colours of bangle are made in Firozabad, और इस फिरोजाबाद शहर में हर तरह का बेंगल और हर कलर का बेंगल यहाँ पे बनाया जाता है। सबिता, यहाँ पे एक करेक्टर है सबिता। सबिता जो है वो जो है मुकेश की जो है यंग गर्ल है, ठीक है। मुकेश की जो है यंग गर्ल बोले तो मुकेश की जो है क्या है, सिस्टर है। सबिता मुकेश की सिस्टर है। Sabita a young girl does not know the sanctity of bangle that is symbol of Indian women suhag. ये सविता जो है वहाँ पे बैठ के क्या कर रही है, बेंगल बना रही है, लाइक अ मशीन। उसके हाथ जो है बिल्कुल मशीन की तरह काम कर रहे हैं, बहुत ज़ोरों से चूड़ियों को क्या कर रहे हैं, सोल्डरिंग करते जा रही है। लेकिन उस सविता को ये पता नहीं है कि ये जो है बेंगल जो है इंडियन वोमेन के लिए जो है एक सुहाग का प्रतीक है। अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है और देर आर टू वर्ल्ड। ये स्टोरी जब हम पढ़ते हैं तो हमें क्या पता चलता है, यहाँ पे दो वर्ल्ड देखने को मिलता है हमें। इस चैप्टर में, इस भाग में हमें क्या मिलता है, मुकेश के पार्ट में हमें दो, अ, स्टोरी देखने को मिलता है। There are two worlds, the one is the world of bangle makers where, uh, who are caught in the web of poverty. ठीक है, यहाँ पे पहला वर्ल्ड जो देखने को मिलता है वो क्या देखने को मिलता है, वर्ल्ड ऑफ बेंगल मेकर्स, यानी कि जो लोग चूड़ियाँ बनाते हैं वे लोग क्या किए हुए हैं, caught who are caught in the web of poverty, वे लोग गरीबी के जाल में फंसे हुए हैं। The other world is of money lender, और दूसरा जो है वर्ल्ड है वो मनी लेंडरों का है, मिडिल मैन का है एंड पुलिस मैन का, who exploit and torment them, जो लोग जो है गरीब लोग को क्या करते हैं, प्रताड़ित करते हैं। कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि यहाँ पे जो है गरीब लोगों को जो है बड़े लोगों के द्वारा सताया जाता है। अगला है, नेक्स्ट है, Mukesh want to be a motor mechanic. Mukesh वो क्या बनना चाहता है? एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। और ड्राइव अ कार, वो क्या चाहता है कि मैं एक गाड़ी चलाऊं, मैं एक कार चलाऊं। He does not want to fly planes, लेकिन वो कोई हवाई जहाज़ चलाना नहीं चाहता है।
दोस्तों, इस चैप्टर को दो भागों में बांटा गया है। पहले भाग का नाम है some time I found a rupees. इस भाग में जो है, इस पार्ट में जो है साहिब के बारे में बात किया गया है। और दूसरे पार्ट का नाम है I want to drive a car, और इस भाग में जो है मुकेश के बारे में बात किया गया है।
थैंक यू दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में।